Hello guys, welcome to my channel. तो आज की video Jirisan drama explanation series की पार्ट थ्री video होने वाली है। अगर आपने इस ड्रामा एक्सप्लेनेशन सीरीज की मेरे पिछले की वीडियोस नहीं देखी तो मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि ये video देखने से पहले आप इस ड्रामा एक्सप्लेनेशन सीरीज की मेरे पिछले की वीडियोस देख लें। पिछले सारे ही वीडियोस की लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हो। तो विदाउट एनी डिले चलो आज की video स्टार्ट करते हैं। तो पार्ट थ्री स्टार्ट होती है और ईगंग कुछ ढूंढते हुए देजिन के डेस्क के ड्रॉयर में एकदम वही येलो रिबन्स देखती है जो कि गियोन तक के बॉडी के पास था। तो ईगंग उस रिबन्स को देख ही रही होती है, तभी उसे गाड़ी की आवाज से पता चलता है कि देजिन स्टेशन पे वापस आ चुका है। इसलिए वो जल्दी जल्दी सभी चीजों को देजिन के डेस्क में फिर से सही तरीके से रख देती है। उधर दाउन जो कि माउंटेन में थी उसको लगता है कि उसके आसपास कुछ है जिससे वो डर जाती है और वहाँ से दौड़ के चली जाती है। और उसके जाने के बाद ही हम किसी का शैडो देखते हैं। तो दाउन रेंजर स्टेशन जाके ईगांग को बोलती है कि उसने उसके कहने मुताबिक नक्शा बना दिया है और उस नक्शे के पास एक ऑटोमेटेड सेंसर कैमरा भी लगा दिया है। इसके बाद हम माउंटेन में उसी आदमी को देखते हैं जिसको हमने दाउन के सामने देखा था। उसने एक बहुत ही पुराना सा एक रेंजर कोट पहना हुआ था। तो वो उस जगह पर जाता है जहाँ दाउन ने ईगांग के कहने पर उस नक्शे को बनाया था। उस नक्शे में वो एक लकड़ी के टुकड़े को उठा के कहीं अलग जगह पर रख के एक और जगह की नक्शा जैसा बनाता है और उस नक्शे को बना के वो ईगांग का नाम लेता है। और यहाँ हम उस आदमी के फेस को देखते हैं और ये ह्योंजो था। तो यहाँ हमें पता चलता है कि वो ह्योंजो की आत्मा थी और वो वहाँ पर जिस लोकेशन का नक्शा बनाता है वहाँ पर शायद कोई फंस गया है और इसके बारे में ईगंग को बताने के लिए ही वो ये करता है। अब ह्योंजो की आत्मा कैसे माउंटेन में फंस गई है इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा। आगे सीन दो हज़ार अठारह में शिफ्ट होती है और रेंजर स्टेशन में कुछ रिपोर्ट्स को देखते हुए बेतोगोल नाम देख के ह्योंजो को अचानक से एक विजन आती है जहां पर वो कई लकड़ी से बने हुए क्रॉस, एक फ्लैश लाइट और एक योगर्ट का बोतल देखता है। ये विजन खत्म होने के बाद ही रेंजर स्टेशन में किसी का फोन आता है जो कि बताते हैं कि गियोमरी दादी माँ माउंटेन में गई थी लेकिन वो अब तक नहीं लौटी और उसका फोन भी not reachable आ रहा है। तो ये सुन के ईगंग और ह्योंजो गियोमरी दादी माँ को ढूंढने जाते हैं और वो लोग दादी माँ को पहले ग्रेव साइट में ढूंढते हैं जहाँ गियोमरी दादी माँ उसके मरे हुए माँ को आहुति देने जाती थी। तो वहाँ पर जाके उन दोनों को दादी माँ नहीं मिलती। तो ईगंग फिर से दादी माँ को कॉल करती है लेकिन दादी माँ कॉल नहीं उठाती। तो ह्योंजो तब अपने विजन के बारे में याद करके ईगंग को बोलता है, हमें एक बार बेक्तुगुल के स्टोन पगोडा ग्राउंड में जाकर दादी माँ को ढूंढना चाहिए। ये सुन के ईगंग पूछती है, तुमने फिर से कोई विजन देखा है क्या? तो ह्योनजू इस विजन वाली बात पे ईगंग के फेस को देख के समझ जाता है कि ईगंग उस पे विश्वास नहीं कर रही है। इसीलिए ह्योनजू बोलता है, अगर तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं है तो मैं अकेले ही चला जाऊंगा। ये बोल के वो जाने लगता है, लेकिन फिर ईगंग भी उसके साथ ही जाती है। तो वो दोनों जब स्टोन पगोडा ग्राउंड पहुंचते हैं तब वहाँ उन दोनों को दादी माँ नहीं मिलती, लेकिन ह्योनजू श्योर था कि इसी जगह को उसने विजन में देखा था। तभी आर्मी का एक स्क्वाड जो कि ट्रेकिंग कर रहे थे वो वहाँ आते हैं और आर्मी के स्क्वाड से लेफ्टिनेंट चोई आके ह्योनजो को देख के पहचान जाते हैं और उसे कैप्टन कांग कह के पुकारते हैं। तो इसका मतलब ह्योनजो पहले आर्मी में था। तो ह्योनजो उस लेफ्टिनेंट चोई से बातें करते हुए उसे पूछता है, क्या उन लोगों ने यहाँ आते वक्त किसी बूढ़ी औरत को देखा है? तो ये सुन के प्राइवेट आन नाम का एक आर्मी मैन आके उसे बोलता है कि ट्रेकिंग करते हुए एक जगह पर मैंने एक आदमी को एक पिंक बैग के साथ छेड़खानी करते हुए देखा था। तो ये सुन के ईगंग उसे दादी माँ के बैग का पिक्चर दिखाती है, जिसको देख के प्राइवेट आन ये एश्योर करते हैं कि वो आदमी उसी बैग के साथ छेड़खानी कर रहा था। तो ये जान के ईगंग और ह्योनजो वहाँ जाते हैं जहाँ प्राइवेट आन ने उस आदमी को देखा था और यहाँ प्राइवेट आन एक योगर्ट के बोतल से छुप छुप के योगर्ट पी के सो जाते हैं। फिर ईगंग और ह्योनजो को प्राइवेट आन के कहने मुताबिक उसी जगह पर दादी माँ की बैग मिलती है, जहाँ पर वो देखते हैं कि वहाँ बहुत सारे पॉइजनस मशरूम्स हैं, जिसको खा के किसी को हेलुसिनेशन हो सकती है और ज्यादा खाने से उसकी मौत भी हो सकती है। तो उस बैग को पाके वो दोनों दादी माँ को आसपास ही ढूंढने लगते हैं। फिर हम दादी माँ को देखते हैं जो कि डरी हुई थी और वो माउंटेन से बाहर जाने का रास्ता ढूंढ रही थी कि तभी उसे हेलुसिनेशन होती है और वो अपने सामने बहुत सारे लोगों को दौड़ के आते हुए देखती है और उन लोगों के पीछे जंगल में आग लगी थी। तो वो लोग जब आ रहे थे तभी गोली चलने की आवाज आती है, जिससे सभी लोग डर के मारे यहाँ वहाँ भागने लगते हैं। ये देख के दादी माँ और भी डर जाती है। तभी उसके सामने वो अपने मरे हुए माँ को देखती है और उसकी माँ उसकी तरफ अपना हाथ बढ़ाती है। अपने माँ को देख के वो बहुत ही खुश हो जाती है और फिर वो उसकी माँ का हाथ पकड़ती है और उसी खुशी खुशी में वो अपनी आखिरी सांस लेती है। तो दादी माँ ने हेलुसिनेशन के दौरान जो घटना देखा था वो दादी माँ के साथ बचपन में हुआ था। फिर ईगंग दादी माँ को ढूंढते हुए उसको फिर से कॉल करती है और इस बार फोन के रिंगटोन की आवाज से उन दोनों को दादी माँ के लोकेशन के बारे में पता चलता है। तो वो दोनों जब दादी माँ को देखते हैं तब दादी माँ बिल्कुल ही शांत होके सोई हुई थी। तो ह्योन जो दादी माँ के पास जाता है और दादी माँ को चेक करके उसे पता चलता है कि दादी माँ की मौत हो चुकी है। तो मौत की बात सुन के ईगंग फ्रीज हो जाती है और डरने लगती है। उसे पैनिक अटैक जैसे आने लगता है। तो ईगंग को ऐसी हालत में देख के ह्योनजो उसे जोरों से सांस लेने बोलता है और उसकी हालत ठीक होने के बाद ह्योनजो बोलता है कि आज के घटना को लेकर मैंने दूसरी बार Jirisan माउंटेन में डेड बॉडी देखा है। यहाँ से सीन चेंज होके पास्ट में जाती है और हम ह्योनजो के आर्मी स्क्वाड को माउंटेन में मार्च करते हुए देखते हैं। तो मार्च करते हुए कुछ दूर जाने के बाद ह्योनजो को स्क्वाड के दूसरे मेंबर्स से पता चलता है कि उसका फ्रेंड ह्योनसो बहुत ही देर से गायब है। तो ये सुन के ह्योनजो तुरंत ह्योनसो को ढूंढने जाता है कि तभी वो देखता है कि ह्योनसो स्टोन पगोडा ग्राउंड में लेटा हुआ है। ये देख के वो उसकी तरफ जाने लगता है कि तभी अचानक अंधेरे में वो एक पत्थर के टीले से टकरा जाता है, जिसकी वजह से उसको चोट लगती है। तभी वो उसके सामने ह्योनसो को मरा हुआ देखता है और इसी इंसिडेंट के बाद से उसे Jirisan माउंटेन में खोए हुए लोगों के लोकेशन का विजन आना स्टार्ट हो जाती है। इस इंसिडेंट के बाद वो जब घर में था तब भी उसे माउंटेन में खोए हुए लोगों के विजन आते थे। यहाँ से सीन प्रेजेंट में आती है और ह्योनजो वो घटना ईगंग को बताता है। तभी उसके पास लेफ्टिनेंट छोई का कॉल आता है, जो कि उसे बताते हैं कि प्राइवेट आन गायब हो चुके हैं। ये सुन के ईगंग और ह्योनजो लेफ्टिनेंट छोई के पास जाते हैं और वहाँ से वो लोग प्राइवेट आन को ढूंढने लगते हैं। तभी रास्ते में ह्योनजो का पैर एक योगर्ट बोतल में पड़ती है, जिससे उसे याद आता है कि सुबह उसने उसके विजन में ऐसा ही सीन देखा था। उधर प्राइवेट आन जंगल में खो जाने की वजह से डर जाते हैं और चलते चलते खाई के एकदम सामने आ जाते हैं। तभी एंड वक्त पे ह्योनजो वहाँ आके प्राइवेट आन को बचा लेता है। अगले दिन सुबह दादी माँ का फ्यूनरल हो जाता है और सब कुछ खत्म होने के बाद गुयोंग ह्योनजो से बातें करते हुए पूछता है, कल दादी माँ के लाश को देखने के बाद क्या यीगंग ठीक थी? क्योंकि किसी भी लाश को देखने के बाद उसे पैनिक अटैक आते हैं। ये सुन के ह्योनजो पूछता है, लेकिन क्यों ईगंग लाशों से इतना डरती है? तो गुयोंग बताता है कि जब फ्लड के टाइम ईगंग की पेरेंट्स की माउंटेन में मौत हुई थी तब उसी ने उसके पेरेंट्स के लाशों को माउंटेन से ढूंढ के निकाला था। तब वो उसके पेरेंट्स के लाशों को देख के डर के मारे बेहोश हो गई थी। उसी घटना के बाद से वो लाशों को देख के डरती है। ये सुन के ह्योनजो समझ जाता है कि क्यों ईगंग दादी माँ के लाश को देख के डर गई थी। इसके बाद रात को ह्योनजो ईगंग के घर जाता है, जहाँ उसे बातें करते हुए बताता है, आज मैं प्राइवेट आन से मिलने गया था। यहाँ से सीन पास्ट में जाती है और हम देखते हैं कि ह्योनजो प्राइवेट आन से मिलता है और उससे पूछता है कि किसने उसको योगर्ट का बोतल दिया था। तो प्राइवेट आन बोलते हैं, जो आदमी दादी माँ के बैग के साथ छेड़खानी कर रहा था उसी ने मुझे वो योगर्ट का बोतल दिया था और उसको पीने के बाद ही मुझे उल्टी होने लगी थी और हेलुसिनेशन भी हो रही थी। सीन यहाँ प्रेजेंट में आती है और ह्योनजो ये सब कुछ बता के ईगंग को अपने विजन के बारे में बोलता है कि उसने उसके रिसेंट विजन में किसी को स्टोन पगोडा ग्राउंड में दौड़ते हुए देखा है और तब उसका कोई पीछा कर रहा था। तभी वो पर्सन वहाँ बेहोश हो जाता है और उसके पास भी एक योगर्ट की बोतल थी। हालांकि प्राइवेट आन के गुम हो जाने की घटना बिल्कुल ही मेरे विजन के साथ सिमिलर था, लेकिन जिसको मैंने विजन में गुम होते हुए देखा था वो प्राइवेट आन नहीं था, क्योंकि मैंने विजन में बेक्तुगुल में उस पर्सन को देखा था और प्राइवेट आन हमें किसी और जगह पर मिले थे। तो ये सुन के ईगंग फिर से हियोनजो के विजन वाली बात पे विश्वास नहीं करती। इसके बाद अगले दिन हियोनजो फिर से बेक्तुगुल वैली में जाता है, जहाँ पे घूमते घूमते वो उसी पत्थर के टीले को देखता है जिससे वो हियोनजो के मरने के दिन टकराया था। तो उसे देख के हियोनजो को याद आता है कि उसने उसके विजन में उसी पत्थर के टीले को देखा था, लेकिन उस वक्त उसकी हाइट अलग थी। ये याद आने के बाद वो समझ जाता है कि असल में उसने पिछले दिन जो विजन देखा था उस विजन में वो आदमी हियोनसो था और उसने हियोनसो के मरने के दिन का विजन देखा था जहाँ पर उसको किसी ने मारा था। ये समझ जाने के बाद हियोनजो बोलता है, मैं हियोनसो के साथ जो भी हुआ उस घटना के जड़ तक जाऊंगा। आगे सीन ट्वेंटी ट्वेंटी में शिफ्ट होती है और दाउन उसी जगह पर जाती है जहाँ पे उसने ईगंग के कहने पर उस नक्शे को बनाया था। वो वहाँ पे इंस्टॉल्ड कैमरा का मेमोरी चिप ले लेती है और फिर वो नोटिस करती है कि उस नक्शे में एक लकड़ी के टुकड़े का पोजीशन पहली बार से कुछ अलग है। ये देख के वो डर के वहाँ से जाने लगती है। तभी हियोनजो आके उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन दाउन हियोनजो को देख नहीं पाती और वो हियोनजो के अंदर से ही दौड़ के चली जाती है। और उधर हॉस्पिटल में हियोनजो कोमा में ही अजीब तरीके से बिहेव करने लगता है। आगे ईगंग अपने रूम में हियोनजो के नोटबुक में उसने जो मिसिंग पर्सन्स के डिटेल्स लिखे थे वो चेक करती है और सरप्राइजिंगली ईगंग ये नोटिस करती है कि जिस जिस दिन कोई माउंटेन में गुम हुआ था तब तब तेजिन ऑफ ड्यूटी रहता था। तो ये सब कुछ ईगंग चेक कर ही रही होती है कि तभी उसके पास दाउन आती है जो कि बहुत ही घबराई हुई थी। वो ईगंग के पास आके उस नक्शे के पास के कैमरा की video दिखाती है, जहाँ पे ईगंग देखती है कि वहाँ से एक लकड़ी का टुकड़ा अपने आप ही एक जगह से दूसरी जगह पर जा रहा है। ये देख के दाउन डर के मारे ईगंग से पूछती है कि वहाँ क्या हो रहा है। तभी ईगंग नोटिस करती है कि लकड़ी के टुकड़े की जगह चेंज होने की वजह से अब नक्शा भी चेंज हो गया है और वो नक्शा अब दाउन वैली के सामगोल रॉक को पॉइंट कर रही है, जिससे ईगंग समझ जाती है कि शायद कोई सामगोल रॉक के पास मरने वाला है। इसीलिए ईगंग माउंटेन में गई हुई पेट्रोलिंग टीम को सामगोल रॉक के पास जाने बोलती है। तो पेट्रोलिंग टीम जब वहाँ पहुँचती है तब वो लोग देखते हैं कि वहाँ एक आदमी मरने के जैसे हालत में है। ये देख के वो लोग उस आदमी को हॉस्पिटल ले जाते हैं। तो ईगंग उस आदमी को देखने हॉस्पिटल जाती है, जहाँ उंगसुन से ईगंग को पता चलता है कि उस आदमी ने योगर्ट पिया था, जिसके बाद उस आदमी की हालत खराब हो जाती है और ये केस बिल्कुल ही प्राइवेट आन के केस के साथ सिमिलर था। फिर ईगंग उस आदमी से मिलती है और उससे पूछती है कि उसे वो योगर्ट कहाँ से मिली, तो वो आदमी बताता है कि वो योगर्ट उसे एक नदी के पास से मिली थी। ये बोल के वो आदमी बोलता है कि शायद ये सब उसी भूत ने किया है जो कि माउंटेन में घूमती है और मैंने भी उस भूत को देखा है। उसके शरीर में खून के धब्बे थे और उसने एक स्नो सूट पहना हुआ था और उस सूट में नेशनल पार्क की लोगो थी। ये सुन के ईगंग उस आदमी को ह्योनजो का पिक्चर दिखा के पूछती है क्या वो भूत यही आदमी है, तो वो आदमी बोलता है हाँ, उसी आदमी को मैंने देखा था। ये सुन के ईगंग हॉस्पिटल में फोन करती है और वहाँ ह्योनजो की तबीयत के बारे में पूछती है। तो हॉस्पिटल से ईगंग को पता चलता है कि ह्योनजो की तबीयत जैसी थी वैसी ही है और उसमें कुछ भी सुधार नहीं है। यहाँ से सीन दो हज़ार अठारह में शिफ्ट होती है और ह्योनजो को फिर से एक विजन आती है जहाँ वो देखता है कि कोई एक पत्थर जैसी चीज को किसी जगह पर रख रहा है और उसके हाथ में खरोच के निशान है। इसके बाद वो वहाँ पे खून के धब्बे देखता है। तो ये देख के अगले दिन ह्योनजो और ईगंग रिस्ट्रिक्टेड एरिया में उसी जगह पर जाते हैं जिस जगह को ह्योनजो ने उस विजन में देखा था। तो वहाँ जाके वो कुछ भी सस्पिशियस नहीं देखता। इसके बाद ह्योनजो ईगंग से पूछता है तुम तो मेरी विजन वाली बात पे विश्वास नहीं करती, फिर क्यों तुम मेरे साथ आई? ये सुन के ईगंग कुछ भी नहीं बोलती क्योंकि वो भी ह्योनजो के बात पे थोड़ी थोड़ी विश्वास करने लगी थी। इसके बाद वो दोनों दूसरी जगह पर पेट्रोलिंग करने जाते हैं। तभी हम ह्योनजो की विजन की तरह एक आदमी को एक पत्थर पे कुछ रखते हुए देखते हैं। इसके बाद एक शादीशुदा कपल उस जगह पर आते हैं एनिमल्स को पकड़ने के लिए। तो उस कपल में से हस्बैंड उस पत्थर को देखता है और उसको उठा के फेंक देता है और उस पत्थर को फेंकते ही वहाँ पर विस्फोट होती है जहाँ उस हस्बैंड की मौत हो जाती है। ये देख के वो वाइफ वहाँ आके रोने लगती है और विस्फोट की आवाज सुन के ईगंग और ह्योनजो भी वहाँ आते हैं। तो ह्योनजो ईगंग को लाश के सामने आने नहीं देता ताकि उसे लाश को देख के फिर से पैनिक अटैक ना आए। इसके बाद इस घटना को ठीक से छानबीन करके डॉक्टर सोजिन, जो कि एनिमल एंडेंजर्ड रेस्टोरेशन सेंटर में एक डॉक्टर थी, वो रेंजर स्टेशन में सभी को बताती है कि जो बम विस्फोट हुआ है वो एक पोटैटो बम है जो कि सत्तर और अस्सी के दशक में लोग यूज करते थे एनिमल्स को मारने के लिए। तो सोजिन जब बातें कर रही थी तभी मरे हुए आदमी की पत्नी कुछ गांव वालों को लेकर रेंजर स्टेशन के बाहर आती है प्रोटेस्ट करने और बोलती है कि ह्योनजो और ईगंग ने ही जानबूझ के उसके पति को मारा है, क्योंकि पहले भी ह्योनजो और ईगंग ने उसके पति को अरेस्ट करवाया था इलीगली एनिमल्स की स्मगलिंग करने की वजह से। तो अरेस्ट होने के बाद भी उसके पति नहीं रुके, इसीलिए उस आदमी के पत्नी को लगता है कि ह्योनजो और ईगंग उसके पति को एनिमल्स की स्मगलिंग करने से रोकने के लिए ही उसके पति को मारा है। और सिंस उसके पति के मरने से पहले ह्योनजो और ईगंग वहाँ ही थे, तो इसीलिए वो पत्नी और भी दावे से बोलती है कि ह्योनजो और ईगंग ने ही उसके पति को मारा है। तो गांव वालों के इस घटना में प्रोटेस्ट करने की वजह से रेंजर स्टेशन का नाम खराब होने लगती है। इसीलिए चीफ इस सिचुएशन को संभालने के लिए और उस आदमी के पत्नी को कंपनसेशन देने के लिए खुद नौकरी से रिजाइन कर देते हैं। फिर उस मरे हुए आदमी के फ्यूनरल खत्म होने के बाद ह्योनजो ईगंग को बताता है, मैंने अपने विजन में उसी पोटैटो बम को उस जगह पर किसी को रखते हुए देखा था जिसके हाथ में खरोच के निशान थे, तो मैं इस केस को सॉल्व करके ही रहूंगा और ये ढूंढ के निकालूंगा कि कौन है उस आदमी के मरने के पीछे। मीनव्हाइल ह्योनजो डॉक्टर सोजिन के पास जाता है पोटैटो बम के बारे में जानने के लिए। तो डॉक्टर सोजिन ह्योनजो को बताती है कि उस तरह की पोटैटो बम्स पहले यूज होते थे, लेकिन अब वो बम बनाने की सामग्री कहीं पर भी नहीं मिलती, तो शायद ये बम बहुत ही पुरानी है। तो ये सुन के ह्योनजो उससे पूछता है, क्या तुम ऐसे किसी को जानती हो जो कि पहले इस तरीके के पोटैटो बम्स को बनाते थे? तो सोजिन ह्योनजो को एक आदमी का कांटेक्ट देती है जो कि पहले पोटैटो बम्स बनाते थे। तो ह्योनजो उस आदमी के घर जाता है और उस आदमी से पोटैटो बम्स के बारे में पूछता है। तो वो आदमी पहले इसके बारे में कुछ भी नहीं बताता, लेकिन इसके बाद वो डर के मारे बोल देता है कि उसके घर में पोटैटो बम्स थे, लेकिन कुछ दिनों से वो गायब हो गए हैं। ये बोल के वो आदमी इसके बारे में किसी को भी बताने से मना करता है, क्योंकि उसकी नाती यांगसुन रेंजर स्टेशन में काम करती है और अगर किसी को भी ये पता चला कि यांगसुन के दादू के पास पोटैटो बम्स थे तो लोग यही समझेंगे कि यांगसुन किसी भी तरीके से उस आदमी के मरने की घटना से जुड़ी हुई है। फिर वो बूढ़ा आदमी ह्योनजो को उसके पर्सनल रूम में ले जाते हैं, जहां ह्योनजो यांगसुन की फैमिली फोटो देखता है और वहां पर उसकी नजर एक लड़के पर स्टॉप हो जाती है। यहाँ से सीन चेंज होती है और रेंजर स्टेशन में सभी मेंबर्स टाउन हॉल में एक मीटिंग बुलाते हैं सभी गांव वालों को पोटैटो बॉम्ब्स के बारे में जानकारी देने के लिए। और उसी मीटिंग में ईगंग एक लड़के के हाथ में खरोच के निशान देखती है और ये खरोच के निशान ठीक वैसे ही थे जैसे कि ह्योनजो ने उसे बताया था। और फिर हम उस लड़के के फेस को देखते हैं और ये लड़का वही है जिसको हमने यंगसुन के फैमिली पिक्चर में देखा था। और यहाँ ही ये पार्ट खत्म हो जाती है। तो यही थी आज की video, मिलते हैं अगले video में। Stay tuned.